जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय कार्तिक मास महात्म्य की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। आज हम आपको कार्तिक मास महात्म्य के अध्याय 14 की कथा सुनाने जा रहे हैं, लेकिन इससे पहले हम आपको एक बड़ी विशेष जानकारी देने जा रहे हैं कि मान लीजिए किसी के जीवन में कोई संकट हो, कोई दुख हो, किसी की कोई मनोकामना हो या ऐसा ही कुछ और हो सकता है, तो उसके लिए हम आपको एक बड़ा चमत्कारी उपाय यहाँ पर बताने जा रहे हैं। तो अगर आप वो उपाय करेंगे तो आपको अवश्य ही लाभ होगा ही होगा। तो आपने प्रतिदिन राधा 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 ऐसे राधा नाम के किसी कॉपी पर 2 पेज आपने प्रतिदिन लिखने हैं। हर रोज राधा नाम के आपने 2 पेज लिखने हैं। इसको आप नियम से प्रतिदिन लिखते रहें। राधा रानी का नाम लिखते हुए आप मन से राधा रानी जी को याद भी करते रहें। तो श्री राधा रानी जी के नाम में इतनी शक्ति है कि वो मनुष्य के सभी दुखों को दूर कर देता है, मनुष्य की सभी मनोकामनाओं को पूर्ण कर देता है। तो अगर आप इस उपाय को करेंगे तो आपके भी अवश्य काम सिद्ध होंगे ही होंगे। अगर आप इसके बारे में कुछ विशेष जानकारी प्राप्त करना चाहें तो आप कभी भी फोन करके हमसे पूछ सकते हैं। हमारा मोबाइल नंबर आप सामने स्क्रीन पर लिखा हुआ देख सकते हैं। तो अब कार्तिक मास महात्म्य की कथा का 14वां अध्याय जो कि इस प्रकार है। बोल श्री राधा कृष्ण भगवान की जय, बोल कार्तिक मास महात्म्य की जय। पिछले अध्याय की कथा में आपने सुना था कि भगवान शिव शंकर भोलेनाथ जी ने कीर्तिमुख से राहु के प्राणों की रक्षा की थी। कीर्तिमुख ने राहु को आकाश में दूर फेंक दिया था। वह राहु उस कीर्तिमुख के द्वारा वरवर स्थान पर मुक्त कर दिया गया, इसलिए वह वरवर नाम से पृथ्वी पर विख्यात हुआ है। देवऋषि नारद जी आगे की कथा का वर्णन करते हुए कहने लगे हैं कि हे राजन, जलंधर के पास राहु गया है। राहु ने जलंधर दैत्य को सब बातें सुनाई है। आज दैत्य राज जलंधर राहु की इन बातों को सुनकर क्रोधित होकर अपने दैत्यों को साथ लेकर जल्दी जल्दी चल दिया। जल्दी के कारण उसका मुकुट पृथ्वी पर गिर गया और आप भी वो फिसल पड़ा। दैत्यों की सेना के सैकड़ों विमान आकाश में ऐसे छा गए जैसे वर्षा ऋतु में बादल छाए हों। क्रोध के आवेश में आते हुए जलंधर दैत्य को देखकर इंद्र आदि सभी देवता आज बड़े दुखी हुए हैं, उनको बड़ा कष्ट हुआ है। आज इंद्र आदि सभी देवता छिपते हुए भगवान शिव शंकर भोलेनाथ जी महाराज जी के पास गए हैं और भगवान से वो कहने लगे हैं कि हे देवदेव, हे महादेव, हे करुणाकर, हे शंकर, आपको प्रणाम है। हे महेशान, हम शरणागतों की रक्षा कीजिए। हे प्रभु, हम सब देवता जलंधर दैत्य द्वारा किए गए उपद्रव से अत्यंत व्याकुल हो गए हैं और अपना अपना स्थान छोड़कर पृथ्वी पर स्थित हैं। हे प्रभु, हे स्वामिन, आप देवताओं की विपत्ति को कैसे नहीं जानते? अतः आप हम लोगों की रक्षा के लिए जलंधर का वध कर दीजिए। हे नाथ, आपने जो पूर्व समय में हम लोगों की रक्षा के लिए श्री विष्णु भगवान जी को नियुक्त किया था, इस समय वे भी रक्षा करने में समर्थ नहीं हैं। अब वे भी उसके अधीन होकर लक्ष्मी जी के साथ उसके घर में रहते हैं और हम देवगण भी उसके वशवर्ती होकर वहीं रहते हैं। हे शंभु, हे भगवान, हम लोग छिपकर आपकी शरण में आए हैं। इस समय वह बलवान जलंधर आपसे युद्ध करने के लिए आ रहा है। अतः हे स्वामिन, हे सर्वज्ञ, आप शीघ्र ही युद्ध में उस जलंधर का वध कर दीजिए और हम शरणागतों की रक्षा कीजिए। आज सब देवता भगवान शिव शंकर जी महाराज जी से ऐसे कहने लगे हैं। आज सब देवताओं के इन वचनों को सुनकर हंसते हुए भगवान शिव शंकर जी महाराज जी ने श्री हरि विष्णु भगवान जी को अपने पास बुलाया है और कहा है कि आपने संग्राम में जलंधर को क्यों नहीं मारा? अपने वैकुंठ को छोड़कर आप उसके घर में क्यों जा बसे हो? हे श्री हरि विष्णु, आपने ऐसा क्यों किया? आज भगवान शिव शंकर जी महाराज जी के इन वचनों को सुनकर भगवान श्री हरि विष्णु जी कहने लगे हैं कि हे प्रभु, आपके अंश से उसका जन्म है और लक्ष्मी का वो भ्राता है, इसलिए उस दैत्य को हमने नहीं मारा, आप ही उसका वध कर दीजिए। उस समय भगवान शिव शंकर जी कहने लगे हैं कि ये जलंधर बड़ा तेजस्वी है, इन शस्त्रों से मेरे हाथ से नहीं मरेगा। इससे सब देवताओं सहित अपने तेज का अंश मुझे अस्त्र बनाने के लिए दीजिए। इतनी कथा सुनाकर देवऋषि नारद जी कहने लगे हैं कि हे राजा पृथु, तब सब देवताओं ने अपने अपने तेज दिए हैं। वे मिलकर जब एक हो गए, उस समय महादेव भगवान जी ने भी अपना तेज छोड़ उस बड़े तेज को एकत्र कर एक भयंकर सुदर्शन चक्र उससे बनाया है। बाकी बचे तेज से इंद्र ने भी वज्र बनाया है। किंतु उस समय जब करोड़ों हाथी, रथ और सेना सहित जलंधर कैलाश पर्वत के पास की भूमि में सबको दिखाई दिया, तो उसको देखते ही सब देवता जैसे आए थे वैसे ही छिपकर चले गए हैं। इसी समय जलंधर दैत्य तीव्र सिंहनाद करता हुआ काल के समान अपनी महती सेना के साथ कैलाश पर्वत पर वहीं पर आकर रुक गया। आज दैत्यों के सिंहनाद से उत्पन्न महाकोलाहल सुनकर दुष्टों का संहार करने वाले तथा महालीला करने वाले भगवान महेश्वर अत्यंत क्रोधित हो उठे हैं। तब महालीला करने वाले कौतुकी भगवान महादेव जी ने महाबलवान नंदी आदि अपने गणों को युद्ध के लिए आज्ञा दी है। तब भगवान शिवजी की आज्ञा से नंदी, गजमुख आदि प्रमुख सेनापति तथा सभी गण बड़ी शीघ्रता से युद्ध के लिए तत्पर हो गए हैं। वे सभी महावीर गण युद्ध के लिए क्रोध से दुर्मद हो नाना प्रकार के युद्ध संबंधी शब्द करते हुए कैलाश पर्वत से उतरे हैं। आज कैलाश पर्वत के पास की भूमि पर भगवान शिव के गणों और सब दैत्यों में घोर युद्ध होने लगा है। शक्ति, तोमर, बाण, मूसल, प्राश और पट्टिशों से आकाश मंडल मोतियों से भरा हुआ जैसा लगने लगा। मरे हुए हाथी, घोड़े और पैदल सेनाओं के द्वारा पृथ्वी इस प्रकार भर गई जैसे पूर्व समय में इंद्र के वज्र से आहत हुए पर्वत राजों से भर गई थी। उस समय प्रमथों के द्वारा मारे गए दैत्यों और दैत्यों के द्वारा मारे गए प्रमथों के मज्जा, रक्त और मांस के कीचड़ से पृथ्वी व्याप्त हो गई, जिससे उस पर चलना असंभव हो गया। तब शुक्राचार्य प्रमथगणों के द्वारा युद्ध में मारे गए दैत्यों को मृत संजीवनी विद्या के प्रभाव से बारंबार जीवित करने लगे। उन्हें इस प्रकार जीवित होते देखकर व्याकुल तथा भयभीत सभी शिवगणों ने देवदेव शिवजी से शुक्राचार्य की सारी घटना निवेदित की है। ये सुनकर भगवान रुद्र ने अत्याधिक क्रोध किया है और दिशाओं को प्रज्वलित करते हुए वे भयंकर तथा अत्याधिक रौद्र रूप वाले हो गए हैं। उस समय भगवान रुद्र के मुख से महाभयंकर कृत्या प्रकट हो गई है। ताड़ वृक्ष के समान उसकी जांघें थी, गुफा के समान उसका मुख था और उसके स्तन से बड़े बड़े वृक्ष टूट जाते थे। हे राजन, महाभयंकर वह कृत्या बड़े वेग से युद्ध भूमि में आ गई और महान अस्त्रों का भक्षण करती हुई विचरण करने लगी है। इसके बाद वह निर्भय होकर शीघ्र ही वहां जा पहुंची जहां पर महान दैत्यों से घिरे हुए शुक्राचार्य थे। उस समय वह अपने तेज से आकाश और पृथ्वी को व्याप्त कर शुक्राचार्य को अपने गुहा देश में छिपाकर आकाश में अंतर्ध्यान हो गई। तब युद्ध दुर्मद दैत्य सेना के वीर शुक्राचार्य को तिरोहित देखकर मलिन मुख होकर रणभूमि से भागने लगे हैं। शिवगणों से भयभीत हुई असुरों की सेना वायु के वेग से बिखरे हुए तृण समूह की भांति भागने लगी है। इस प्रकार गणों के भय से दैत्यों की सेना को छिन्न भिन्न होते हुए देखकर सेनापति निशुंभ, शुंभ और कालनेमी को महान क्रोध हुआ है। उन महाबली तीनों सेनापतियों ने वर्षाकालीन मेघ के समान बाणों की वृष्टि करते हुए शिवगणों की सेना को भगाना प्रारंभ किया है। उन असुरों के बाण शल समूहों की भांति आकाश तथा सभी दिशाओं को व्याप्त कर शिवगणों की सेना को कंपाने लगे हैं। उस समय सैकड़ों बाणों से बिंधे हुए तथा रुधिर की धारा बहाते हुए सब शिवगण वसंत ऋतु में किंकुश के पुष्प की भांति सुशोभित हो रहे थे और उन्हें कुछ भी ज्ञात नहीं हो पा रहा था। इस प्रकार अपनी सेना को छिन्न भिन्न होते देखकर कुपित हुए गणपति जी महाराज, स्वामी कार्तिकेय जी और नंदी जी महाराज आदि महाक्रोध करके बड़ी शीघ्रता से उन महादैत्यों को रोकने में लग गए हैं। तो इस प्रकार कार्तिक मास महात्म्य के अध्याय 14 की कथा का यहीं पर विश्राम होता है। इससे आगे की कथा आप अगले भाग में सुन पाएंगे। तो Mandir Shri Bansi Wale Mahatma YouTube channel की ओर से आज की इस कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की, भगवान श्री लक्ष्मी नारायण जी की, भगवान श्री गौरी शंकर जी की कार्तिक मास महात्म्य की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे। आपके घर में सदा के लिए महालक्ष्मी माँ का वास हो, इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय कार्तिक मास महात्म्य की, जय तुलसी महारानी की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।